9 अगस्त 2020 में सोया हुआ था, सुबह को उठा तब तक फ़ोन आया कि उनका वहाँ पर एक पुल है हम सबके कनेक्ट करता है बस्ती को अम्बेडकर नगर से, तो वहाँ उनकी षड्यंत्र बना करके कुछ लोगों ने गांव के, वही लोग थे जो लोगों को परेशान करते थे, वही लोग थे जिनको हमारे पिताजी अपोज करते थे, और उनकी दिन दहाड़े हत्या कर दी गई। वो एक चौराहे की तरह थे, लोग भी थे। तो वो मैं समझ सकता हूँ कि पूरे जीवन में सबसे न्यूनतम क्षण हमारे लिए रहा। मैं आज तक किसी के सामने नहीं रोया, ईश्वर के सामने ही रोया कि ईश्वर भौतिक पिता को छीन सकता है लेकिन वो सबका पिता है। एकमात्र आस्था और विश्वास उन्हीं पर रहा क्योंकि वो सबके पिता है। कृपा की न होती जो आदत तुम्हारी, तो सूनी ही रहती अदालत तुम्हारी। गरीबों को दिल में जगह तुम न पाते, न घर घर में होती इबादत तुम्हारी। गरीबों की दुनिया है आबाद तुमसे, गरीबों से है बादशाहत तुम्हारी। और तुम्हारी ही उल्फत के दृग बिंदु यहाँ हैं, तुम्हें सौंपते हैं अमानत तुम्हारी। लेकिन अब कोचिंग की ज़रूरत इसलिए थी कि कैसे पता चलेगा कि हथियार चलाना कैसे है। <laughs> मार्केट में तो बहुत अवेलेबल है हथियार, एक से एक रखे हैं। अच्छा हाँ, खासकर कुछ न्यूज़ में ये भी निकला है कि वो पिता की हत्या का बदला लेने के लिए बन गया। बदला की जो बात होती है कि आपके साथ जो घटना हुई आप उसका तुरंत प्रत्युत्तर दें, एक एक टाइप का बदला ये हुआ। दूसरा यह हुआ कि जो भी एक्यूज्ड हैं उनको हमारी जुडिशरी पनिशमेंट दे, हमको जस्टिस मिला, ये बदला नहीं, हमको जस्टिस मिला। तो ये है। तो हम तैयारी पहले शुरू कर चुके थे, सपना उनका था, सोच उनकी थी, हमारी भी सोच बचपन से जुड़ी थी, यात्रा बड़ी लंबी होनी थी। तो यह केवल मेरे उस लक्ष्य तक पहुंचने में संघर्ष का एक भगवान के द्वारा बहुत कठिन परीक्षा थी कि जो सोचा था, जो सपोर्टर था, जो तुम्हारे घर में सबसे बड़ा मुखिया था, वही नहीं रहा। और हम लोग एक ग्रामीण किसान परिवार से संबंध रखते हैं। तो चूँकि हम लोगों के गांव में अगर हम शुरू में बात करें तो बाढ़ ग्रस्त क्षेत्र था और पिछड़े लोग थे, और उस दौर में तो वहाँ पर प्रमुख चुनौती यही थी कि आ, कभी बाढ़ की समस्या है, लोगों को आपदा राहत नहीं मिल रही है, पेंशन की समस्या है, किसान इनकम की समस्या है, अच्छा फौजदारी, कोई ज़मीन हड़प लिया है, तो बहुत सारी। तो 2 मई 2019, 3 मई को घर गया, 8-9 को मैहर देवी गया माता शारदा का दर्शन करने, सब जगह। चूँकि आप जब बड़े लक्ष्य की तरफ निकल रहे हैं तो या तो आपका परिवार आपके साथ में या तो भगवान आपके साथ में है, दूसरा कोई नहीं।
2019 में तैयारी की UPSC जैसे बड़े एग्जाम की। 2020 में दुखद रहा कि पिताजी की हत्या हो गई। बात हम कर रहे हैं बजरंग प्रसाद की, जिन्होंने 454th रैंक जो है वो UPSC में इस बार पाई है। लेकिन ये जो स्ट्रगल की जो कहानी है, यह ये सिर्फ 2019-20 तक की बात नहीं है। शुरुआत से जो है वो चुनौतियां ले रही हैं। बजरंग, बहुत बहुत स्वागत है तक पर आपका।
Thank you
पहले तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, अब IPS बनते दिखेंगे बजरंग प्रसाद।
thank you ma'am.
तो बजरंग, पहले तो ये बताइए कैसा लग रहा है? मस्त एकदम?
Yes ma'am, बढ़िया लग रहा और ये लग रहा है कि काफ़ी संघर्षों के बाद में ये विराम तो नहीं कह सकते, लेकिन ये सुखद पड़ाव है जहां हम यह महसूस कर पा रहे हैं कि अब हमारी यात्रा आगे और ही ज़्यादा जनसेवा के लिए समर्पित होगी।
हम्म। अच्छा ठीक है, अब जनसेवा तो होने वाली है, लेकिन उसके अलावा अगर शुरू से शुरू करते हैं, आ, हर जगह हमने देखा कि पिताजी की हत्या हो गई, उसके बाद आपने सोचा, लेकिन देखिए कहानी ये नहीं है, पूरी कहानी बजरंग आज बताएंगे।
जी।
कहानी क्योंकि ये है कि 2019 से ही आपने तैयारी शुरू कर ली थी।
वास्तव में 2019 नहीं, तैयारी तो हम तैयारी तो एक बाद का हिस्सा है और शायद यह सबसे बड़ी चीज़ है कि हम यह सोचे कब थे इस क्षेत्र में आना और उसके लिए क्या प्रमुख परिस्थितियाँ थीं जिन्होंने जिसने हमें उस क्षेत्र से, उस दौर से इस सर्विस के या इस हम कहें कि सर्विस में आने के लिए प्रेरित किया, वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है।
हम्म। जी।
तैयारी तो बाद में हम शुरू किए ही। तो ख़ास करके हम संबंध रखते हैं उत्तर प्रदेश के बस्ती ज़िले के एक धोबहट गांव में, जो सरयू नदी के तट पर स्थित है।
जी।
और हम लोग एक ग्रामीण किसान परिवार से संबंध रखते हैं। तो चूँकि हम लोगों के गांव में अगर हम शुरू में बात करें तो बाढ़ ग्रस्त क्षेत्र था और पिछड़े लोग थे और उस दौर में तो वहाँ पर प्रमुख चुनौती यही थी कि आ, कभी बाढ़ की समस्या है, लोगों को आपदा राहत नहीं मिल रही है, पेंशन की समस्या है, किसान इनकम की समस्या है, अच्छा फौजदारी, कोई ज़मीन हड़प लिया है, तो बहुत सारी।
हम्म।
तो बचपन से बाल काल से ही मेरे दिमाग में रहता था, मैं हमेशा अपने पिताजी से पूछता था कि ये लोग कौन हैं, इन लोगों को जो राहत पहुंचाते हैं, ये लोग कौन हैं जो इस पुलिस सिस्टम को देखते थे। तो वो हमेशा कहते थे कि ये कप्तान साहब होते हैं, डीएम साहब होते हैं, एसडीएम होते हैं, ये बड़े-बड़े लोग ऑफिसर। तो मैं फिर चर्चा भी करता था कैसे बनते हैं, कौन लोग बनते हैं। तो हमेशा शुरू से वो मोटिवेट करते थे कि यही बच्चे बनते हैं, अलग से लोग नहीं बनते हैं। तो मोटिवेशन पहली बार जो आया वो हमारे पिताजी से आया। अच्छा, ना केवल मैं देखता था बल्कि उनकी लोक जवाबदेहिता भी, वो शुरू से हम कहें तो हमारे ग्रामीण में जो भी ज़रूरतमंद लोग हैं, चाहे उन्हें बाहर कमाने जाना हो तो उनकी मदद करना हो, या गांव में, अच्छा हमारे ट्रैक्टर भी था तो जुताई काम होता था, चक्की थी आटा पीसने वाला, तो वो आप अपना काम करा लीजिए, पैसा भले बाद में दीजिए, वो कभी नहीं।
हम्म।
अच्छा, इसलिए कितना बकाया भी रहता था लेकिन कभी मांगने नहीं जाते, तो खुद ऋणग्रस्त हो जाते थे, लेकिन कभी वो दूसरे की आवश्यकताओं को आड़े नहीं आने देते थे।
हम्म। हम्म।
तो वह भाव कहीं ना कहीं हमें ज़रूर आया कि इनकी यह जो सामाजिक जवाबदेही है कि परिवार में कुछ भी समस्या रहे, लेकिन व्यक्ति को तभी माना जाता है कि वह बेहतर तरीके से जब वह स्वयं से हट करके निज से पर की तरफ देखता है, और यही मनुष्य का गुण भी है।
हम्म। हम्म।
तो वसु वसुधैव कुटुंबकम की भावना यहीं जागृत होती है। जब हम परिवार में ही संकीर्ण रूप से सोचेंगे तब शायद हम बेहतर नहीं कर पाएंगे। तो मैं सोचा कि हाँ आगे बढ़ना है, तो धीरे धीरे मेरे एक फूफा जी थे श्री रामदास यादव, हालांकि पिताजी के फूफा थे, तो वो आते थे बचपन में और हमारी प्रतिभा पे उनको बचपन से विश्वास था। पापा से कहते भी थे ये बहुत बढ़िया आगे करेगा, अधिकारी ही बनेगा। अच्छा, जब हम अपने बच्चों को ये कहते हैं कि अधिकारी बनेगा तो उनके मन में वो आने लगता है, फिर वो फील भी करने लगते हैं हाँ। और हम बच्चे को कहेंगे ये अपराधी बनेगा, गांव में तो कहते हैं ये चोर बनेगा, ऐसा होगा वैसा होगा। अच्छा, हमें कभी भी गलत बोलना नहीं चाहिए, उन पर फर्क पड़ता है, वो वही अपने गुंडे दिखाने लगते हैं।
हम्म।
तो फिर कहानी आगे बढ़ी, धीरे धीरे हमारा आठवीं हुआ और हम हमारे गांव से एक डेढ़ किलोमीटर दूर था school, talent collection high school, और हमारे गांव के ही प्रबंधक थे श्री नरसिंह यादव जी। और हम कहेंगे कि वो विद्यालय, आप शहर के लोग तो नहीं सोच सकते हैं कि कैसे पैंतीस चालीस रुपये में पढ़ाई होती है, लेकिन हम लोगों की आठवीं तक की फीस पचास साठ रुपये ही थी पर मंथ।
अच्छा।
तो हाँ, इतनी ही फीस थी। तो हम लोग पैदल जाते थे, पढ़ते थे। फिर हम नौवीं दसवीं में लिटिल फ्लावर हाई स्कूल पे गए, एक हालांकि उस एरिया का सबसे बेहतरीन स्कूल था।
हम्म। जी।
तो हम कोशिश भी करते थे, हमारे पिताजी कहीं भी तो बढ़िया पढ़ाने का प्रयास करते थे। तो हम आगे बढ़े। फिर ग्यारहवीं बारहवीं उर्मिला एजुकेशनल एकेडमी से 2016 में मैं उत्तीर्ण किया। और इस दौर में अभी यही देखिए कि लोग जवाबदेहिता पिताजी की और माताजी का संघर्ष, महिलाएं की गृहिणी नाम दिया गया कि घर में ही रहती हैं, लेकिन मेरी माताजी का संघर्ष में और ज़्यादा रहा। नौवीं से लेकर बारहवीं तक हज़ार बारह सौ रुपये फीस देना, फिर बस्ती तो सोलह सत्रह सौ होना, वो हमेशा अपने खेतों में गेहूं की कटाई से लेकर जानवरों को खाना खिलाना, दूध से हम लोग खोआ बना के बेचते थे, क्योंकि हम लोग अहीर जाति से आते हैं तो एक वो भी है कि जानवर पालते हैं, तो वो फीस भरती थी हमेशा पर मंथ की।
हम्म। हम्म।
पिताजी को पता नहीं चलता था कि ये जिम्मेदारी से खुद ही देख पा रही है, हमको सोचना नहीं पड़ रहा है। तो माता जी का भी संघर्ष रहा। अच्छा, इस जुनून की इलाहाबाद आने की कहानी बड़ी रोचक है। हम कहें कि तो ये कहाँ कैसे यात्रा शुरू होगी, तो पिताजी हम मैं पूछता था अच्छा कहाँ से लोग बनते हैं ऑफिसर इतने बड़े बड़े लोग, तो वो कहते थे कि इलाहाबाद से। इलाहाबाद न केवल एक सांस्कृतिक भूमि है बल्कि बहुत ही पावन भूमि भी है।
हम्म।
और उस दौर में तो वहाँ से बहुत सारे जज, हमारे आईएएस अगर देखें तो आईएएस की पूरी लॉबी इलाहाबाद से निकली है।
हम्म। हम्म।
और पूर्व का ऑक्सफोर्ड उसको इसीलिए कहा जाता था कि यहाँ बहुत बड़े बड़े ऑफिसर भारत में हुए, ना केवल ना केवल हमारे काफ़ी प्राइम मिनिस्टर बल्कि सीजीआई भी। तो रुचि बनी इलाहाबाद जाना है, ये नहीं पता था आईएएस की तैयारी कैसे होगी, लेकिन इलाहाबाद जाना है। तो फिर इलाहाबाद जाने की बारहवीं के बाद में मैं एंट्रेंस फॉर्म भरा। अच्छा, मैं खुद ही एंट्रेंस, मैं बारहवीं से लेकर आज तक जितने भी फॉर्म आए सबको मैं सब ही किया हूँ। अच्छा, एडमिशन से लेकर रहना, रूम खोजना, सब स्वयं मैं निपटा लेता था।
हम्म।
उनको विश्वास भी मेरे ऊपर था कि ये सब कर लेगा।
हम्म।
तो ईश्वर की कृपा से आत्मनिर्भरता में <laughs> ये सब काम करने में तो शुरू से था। और पिताजी उनका फाइनेंशियल सपोर्ट तो हमेशा रहता ही था। फिर
लेकिन आपने कहा कि फाइनेंशियल सपोर्ट हमेशा रहता था, किसानी करते थे पिताजी।
जी जी जी।
और मतलब शुरू में, क्योंकि देखिए यहाँ जब हम कोचिंग की बात करते हैं, जब UPSC कोचिंग की बात करते हैं, तो जाहिर तौर पर पैसा खर्चना पड़ेगा।
जी जी जी।
तब ये नहीं लगा कि UPSC के लिए अब मैं दिल्ली आ रहा हूँ तैयारी के लिए, तो पैसा तो खर्चना पड़ेगा?
जी जी हाँ, ये तो महसूस हुआ कि कि ख़ास बात चुनौती ये थी कि हम सोच तो लिए थे, अगर हमारे परिवार में या जानने पहचानने वाले में कोई ऑफिसर होते तो गाइड करते तो राह आसान होती।
हम्म।
लेकिन अब कोचिंग की ज़रूरत इसलिए थी कि कैसे पता चलेगा कि हथियार चलाना कैसे है।
हम्म।
<laughs> मार्केट में तो बहुत अवेलेबल है हथियार, एक से एक रखे हैं, तो ज़रूरत थी।
हम्म।
हालांकि मैं बताया भी था कि कोचिंग को लगेगा, तो मैं उनको छः महीने पहले बता दिया था कि दिल्ली निकलना।
हम्म।
अच्छा, पहले से सब कुछ जैसे प्री शेड्यूल्ड प्री डिफाइंड था। तो मैं कहा कि अब दिल्ली निकलना होगा, कहे ठीक है कोई बात नहीं, कितना लगेगा, तो मैं बताया कि एक कोचिंग एक लाख बीस हज़ार लगेगा।
हम्म।
तो फिर मैं दो मई 2019 संगम में स्नान करने गया, गंगा यमुना सरस्वती की पावन Triveni. श्री हनुमान जी महाराज वहाँ एक अद्वितीय स्थिति में है कि वहाँ वह लेटे हुए अवस्था में है।
हम्म।
और मैं गया, पूजा पाठ किया गंगा जी में, और मैं उनसे प्रेयर भी किया कि इतना कृपा बनाए रखना कि अब मैं जब लौटूंगा तो मैं घर नहीं जाऊंगा, मैं आपके पास लौटूंगा, कुछ भी लेकर के अगर लौटूंगा। और यह यात्रा हमारे लिए बहुत बड़ी यात्रा है, क्योंकि मैं अपने निजी स्वार्थ के लिए नहीं जाना चाह रहा हूँ। मैं जाना चाह रहा हूँ कि मैं जिस क्षेत्र से बिलोंग करता हूँ, जिस स्थिति से रहता हूँ, अगर मैं कुछ ही परिवारों को न्याय पहुँचा सका तो इससे बेहतर हमारे लिए कोई सामाजिक उत्तरदायित्व तो नहीं होगा।
शायद ईश्वर ने प्रार्थना तो सुनी, लेकिन मैं ये या तो कहना भूल गया या तो उन्होंने हमें संघर्ष में डाला कि बाद की स्थिति बड़ी ही त्रासदपूर्ण रही।
हम्म। जी।
वहाँ से निकलने के बाद कि वो पहुँचाए तो आज मैं जो खुश हूँ, लेकिन बीच में स्थितियाँ ऐसी आई। तो 2 मई 2019, 3 मई को घर गया, 8-9 को मैहर देवी गया माता शारदा का दर्शन करने, सब जगह। चूँकि आप जब बड़े लक्ष्य की तरफ निकल रहे हैं तो या तो आपका परिवार आपके साथ में या तो भगवान आपके साथ में है, दूसरा कोई नहीं।
हम्म।
क्योंकि अभी परिवार कभी कमज़ोर होने लगेगा तो वो परिवार है कि जो हमेशा आपके साथ में है, वो लोग तो नहीं सहारा पाएंगे।
हम्म।
तो अब कोचिंग के पैसे की बात करें तो उस साल मेरे गेहूं की जितनी भी उपज हुई थी उस दौर में, तो हमारे पिताजी ने उस उपज को घर पे आया था, सब बेच दिया था, तो शायद चालीस पचास हज़ार का वो बिका था, सब फीस पे हमको दे दी।
हम्म।
मुझे पहली बार में पहली बार शुरू से लगता था, तो लेकिन लगा कि क्या समर्पण इनका है, यानी कि वो वास्तव में कुछ भी करने को तैयार है। अगर मैं सोच लिया हूँ और वो तो ज़रूर पहुँचाने को ये किसी भी हद तक जाएंगे। और फिर हमारे पिताजी चूँकि मदद करते हैं लोगों की, तो एक हमारे धर्मेंद्र चाचा जी हैं, बगल के लगते हैं, तो वो दुबई गए थे, तो पिताजी सहायता उनके की, तो वहाँ से वो चालीस हज़ार भेजे। तो यानी कि उनकी सामाजिक पूंजी इतनी बड़ी थी कि अगर कहते तो वो ठीक ठाक उनकी हमेशा मदद के लिए लोग खड़े रहते थे। तो दिए
लेकिन वो भी मदद करते थे लोगों की, तभी ये पूंजी जो है वो कमाई उन्होंने।
हाँ हाँ, तभी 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 तो तभी वो पूंजी, वो बहुत बड़ी पूंजी कमाए थे। लगभग लोग उनको उनके नैतिक चरित्र से जानते थे और सामाजिक उत्तरदायित्व से जानते थे। तो फिर एक लाख बीस विजन I S Delhi में कोचिंग थी, आ, मैं उसमें एडमिशन लिया। हालांकि वो इंग्लिश की कोचिंग थी, लेकिन मैं करंट अफेयर्स शुरू से पढ़ता था, तो मैं कहा नहीं मैं इसी में लूँगा, चाहे भले हिंदी में भी ये लोग पढ़ाते थे।
हम्म।
तो वहाँ मैं आया और फिर ये सफ़र की शुरुआत 10 मई 2019 से शुरू हुई। और उसके बाद का सफ़र न केवल खूबसूरत रहा बल्कि काफ़ी सारे बच्चों के लिए प्रेरणा स्रोत भी रहेगा। मैं समझता हूँ कि अगर उनके मोटिवेशन में मैं कुछ भी योगदान दे पाऊँ तो मेरे लिए काफ़ी सार्थक रहेगा।
हम्म। हम्म। लेकिन तैयारी कर रहे थे आप 2020 में, फिर क्या हुआ?
जी।
मैं चाहती हूँ कि आप बताएं, क्योंकि कभी-कभी अलग-अलग उसके वर्जन जो है पहुंच जाते हैं लोगों के पास। क्या हुआ 2020 में पिताजी के साथ?
हाँ, हाँ। हाँ, अच्छा, हाँ, खासकर कुछ न्यूज़ में ये भी निकला है कि वो पिता की हत्या का बदला लेने के लिए बन गया। बदला की जो बात होती है कि आपके साथ जो घटना हुई आप उसका तुरंत प्रत्युत्तर दें, एक एक टाइप का बदला ये हुआ। दूसरा यह हुआ कि जो भी एक्यूज्ड हैं उनको हमारी जुडिशरी पनिशमेंट दे, हमको जस्टिस मिला, ये बदला नहीं, हमको जस्टिस मिला। तो ये है, तो हम तैयारी पहले शुरू कर चुके थे।
सपना उनका था, सोच उनकी थी, हमारी भी सोच बचपन से जुड़ी थी, यात्रा बड़ी लंबी होनी थी। तो यह केवल मेरे उस लक्ष्य तक पहुंचने में संघर्ष का एक भगवान के द्वारा बहुत कठिन परीक्षा थी कि जो सोचा था, जो सपोर्टर था, जो तुम्हारे घर में सबसे बड़ा मुखिया था, वही नहीं रहा। इसलिए नहीं रहा क्योंकि वो न्याय का पक्ष लेता था, इसलिए वह नहीं रहा क्योंकि वह लोगों की भलाई करता था। तो पिताजी फिर तो हमारी मई उन्नीस में बातचीत होती थी हमेशा, भाई समस्याओं के लिए हमारे पब्लिक सर्वेंट से मिलना, तो वो चुनौती रहता था, मैं बात भी करता था और चर्चा भी करते थे कि हाँ ये रहा, वहाँ नहीं सुन रहे हैं ये वो कहे।
हम्म।
और फिर उनको विश्वास था कि हाँ सुनेंगे, जब आप खुद से हट करके ज़्यादा आप काम करवाना चाहते हो तो लोगों की तो थोड़ी अथॉरिटी चाहिए। तो कहते हैं कि कर्तव्य दायित्व की भावना सब में होती है, होती भी है, लेकिन हमारे जो ड्यूटीज हैं अगर हम पब्लिक हित के लिए, इंटरेस्ट के लिए करना चाहते हैं तो कुछ अथॉरिटी होनी चाहिए और अथॉरिटी मिलेगी बड़ी सर्विसेज से।
हम्म।
तो मैं तो 19 से 20 का सफ़र आया। 19 से 20 दिल्ली में मैं आ, रह रहा था, कोचिंग चल रही थी, मैं उनको भेज भी रहा था जो हमारा प्रोग्रेस रहता था कोचिंग का।
हम्म।
फिर हमारे जो सर थे, मैं अच्छा टीचर्स की बात करें तो दो तीन टीचर हमारे बहुत बेहतरीन थे विजन आई इसमें।
हम्म।
वो जुल्फ़िकार मोहम्मद एक सर थे, इकोनॉमिक्स पढ़ाते थे, और उन्हीं के हम कहें कि वह स्टाइल था पढ़ाने का। अच्छा इंग्लिश में पढ़ाते थे, सौभाग्य से उस साल हिंदी में भी पढ़ाते थे। बड़ी खुशी की बात थी कि मैं 20 में 18-17 क्वेश्चन कॉन्सेप्ट को upsc में सही कर देता, कोई गलती नहीं।
हम्म।
ऐसे सुजीत सर थे जो हिस्ट्री पढ़ाते थे, तो सुनील कुमार सिंह सर थे जो जो वो सामाजिक मुद्दे पढ़ाते थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैं टीचर्स की केवल उनको मैं देखता केवल नहीं था कि वो क्या पढ़ा रहे हैं, बल्कि हमारा मैं हमेशा ये देख रहा था कि वो कैसे पढ़ा रहे हैं, ये कैसे इतनी सारी चीज़ों को याद करके हमको बता देते हैं।
अच्छा। हम्म। हम्म।
तो हमेशा उनकी स्किल सीखने के प्रयास में रहता था। अगर मैं बात करूँ तो मैं शुरू से जो चीज़ देखता हूँ उसको तुरंत कर देता था कुछ देर बाद में। और कुछ भी कोई सिलाई मशीन चला रहा तो ध्यान से देख रहा हूँ, कोई गाड़ी चला रहा देख रहा हूँ, अच्छा ऐसे ऐसे, कोई प्लास्टर करा दीवार का तो मैं भी इतना दूर तो प्लास्टर कर ही देता था। तो मतलब ये वाली सीखने की क्षमता बड़ी अच्छी थी।
हम्म।
तो सर की मैं स्किल्स, क्योंकि upsc में लड़ाई होती है स्किल की।
हम्म।
तो फिर 2020 आया, इन अध्यापकों के आशीर्वाद से, इनकी भी मेहनत से हम उस ज्ञान को धारण कर सके और 2020 आया। उस समय शायद 30 या 31 मई को होने वाला था, लेकिन एक कोविड महामारी आई जो न केवल पूरी दुनिया बल्कि हर एक परिवार को प्रभावित की।
हम्म। हम्म।
हमारा पेपर पोस्टपोन्ड हो गया। पिताजी से बात हो रही थी कि हाँ 4 अक्टूबर को चला गया पेपर।
तैयारी कंटिन्यू थी। मैं रहता था तो मैं रहता था सिक्स्थ फ्लोर पे, अगर ग्राउंड से लेके बात करें। हमारे मकान मालिक रहते थे ग्राउंड फ्लोर पे, बीच में पांच फ्लोर में कोई नहीं रहता था, पूरे रूम खाली सन्नाटा। आप तो खुद ही जानते होंगे कि दिल्ली की गलियों में एकदम डरावना लगता था दिन में स्थिति। मैं लेकिन रहता था अकेले ही। अच्छा, वो हमको आने भी नहीं देते थे, इसलिए कि अब देखें कि अगर हम प्राचीन शिक्षा पद्धति थे गुरुकुल में तो बच्चे जाते थे फिर पूरी शिक्षा प्राप्त करके ही घर लौटते थे, इसलिए कि वह घर आकर के सामाजिक व्यवधान में ना फंसे, परेशानियों में ना फंसे।
हम्म।
उनका एकमात्र लक्ष्य होना चाहिए शिक्षा ग्रहण करना।
हम्म।
शीलता, सज्जनता, वह सब गुण वहीं ग्रहण करके वह पाएंगे।
हम्म।
तो फिर नौ अगस्त दो हज़ार बीस में सोया हुआ था, सुबह को उठा तब तक फ़ोन आया कि उनका
हम्म।
वहाँ पर एक पुल है हम सबके कनेक्ट करता है बस्ती को अम्बेडकर नगर से, तो वहाँ उनकी षड्यंत्र बना करके कुछ लोगों ने गांव के ही, वही लोग थे जो लोगों को परेशान करते थे, वही लोग थे जिनको हमारे पिताजी अपोज करते थे, और उनकी दिन दहाड़े हत्या कर दी गई।
हम्म।
वो एक चौराहे की तरह थे, लोग भी थे। तो वो मैं समझ सकता हूँ कि पूरे जीवन में सबसे न्यूनतम क्षण हमारे लिए रहा। लगा कि हम तो इस महाभारत के युद्ध में घुसे हैं, इतनी बड़ी लड़ाई में चढ़े हैं, लेकिन हमारा जो ज्ञान देने वाला जो हमारा पथ प्रदर्शक रहा वही नहीं रहा। अब तो हम हार जाएंगे और यह लड़ाई आगे शायद नहीं बढ़ पाएगी। तो हालांकि वही है कि अगर निजी स्वार्थ होता तो यह वहीं छूट चुका होता, यह तैयारी, यह सपना, क्योंकि उनकी वह लोकपरायण छवि थी और उन्हीं का आशीर्वाद था, उन्हीं की प्रेरणा थी कि हमको स्वयं से आगे तक सोचना है, इसीलिए। और फिर उस समय में जो सबसे बड़ी ताकत के रूप में खड़ी हुई वह मेरी माता जी, और वह जिसके पति की लाश पड़ी हो वह उस समय उसी के सामने कहे फोन में कि बेटा तुम अब तुम देखो, इनके सपने को तुम पूरा करो, तुम छोड़ो जो हुआ हुआ। तो मैं उस समय तुरंत ही पूरी तरीके से बेफिक्र हो गया कि हाँ, बहुत लंबा सफर तय करना है, रख हौसला कर फैसला, तुझे वक्त बदलना है। तो
आज फक्र महसूस कर रहे होंगे ये आंखों में जो आंसू आपके आए,
जरूर हो जहाँ सुन रहे होंगे तो वो काफ़ी खुश आज होंगे जहाँ होंगे। तो मैं फिर मेरी प्रीलिम्स थी चार अक्टूबर को, पैंतालीस दिन बाद मैं तैयारी में लग गया। उस समय स्थितियाँ गुजरती थी, पूरी रात रात रोना कभी होता था। मैं आज तक किसी के सामने नहीं रोया, ईश्वर के सामने ही रोया कि ईश्वर भौतिक पिता को छीन सकता लेकिन वो सबका पिता है। एकमात्र आस्था और विश्वास उन्हीं पर रहा क्योंकि वो सबके पिता है।
कृपा की न होती जो आदत तुम्हारी, तो सूनी ही रहती अदालत तुम्हारी। गरीबों को दिल में जगह तुम न पाते, न घर घर में होती इबादत तुम्हारी। गरीबों की दुनिया है आबाद तुमसे, गरीबों से है बादशाहत तुम्हारी। और तुम्हारी ही उल्फत के दृग बिंदु यहाँ हैं, तुम्हें सौंपते हैं अमानत तुम्हारी। तो उस पर अब मुझे पूरा विश्वास रहा कि अगर हमारा नियत सही होगा, अगर हमारा हम अगर यह सोच रही होगी कि हम स्वयं तक नहीं, अगर हम लोक के लिए सोचते रहेंगे तो ज़रूर मैं सफल होऊंगा। कितनी हो बाधाएं, कितनी पथ पर चेहरों पर, कभी भी मुस्कान कम नहीं होनी चाहिए। रामधारी सिंह दिनकर की लाइनें हमें निरंतर हमें जगाती रहीं कि जब विघ्न सामने आते हैं सोते से हमें जगाते हैं, मन को झझोड़ते हैं पल पल, तन को झकोरते हैं पल पल, तो उसके सेज भी पत्थर हो जाते हैं, उसका ये जो हवा डुलाती है पवने हो जाती हैं। तो इस स्थिति में शुरू हुई लड़ाई।
हम्म।
4 अक्टूबर 2020 मेरा प्रीलिम्स में गया, उधर काम चल रहा था अपना, पुलिस काम कर रही थी।
हम्म।
जानते ही हैं कि अगर ऐसा कोई षड्यंत्र रहता है तो ज़्यादा सकारात्मक तरीके से नहीं सहयोग हो पाता है उन कुछ ऑफिसर्स का भी।
हम्म।
तो कहे चलो थोड़ा न्याय नहीं मिलेगा तो हमारी न्यायपालिका से हमें न्याय ज़रूर मिल पाएगा।
हम्म।
और हमें अब यह कोशिश करनी है कि हम इस लायक बन जाऊं कि कम से कम मैं जहां रहूं, मैं अगर उस लायक बन जाऊंगा तो कम से कम कुछ परिवारों को ऐसी स्थिति ना होने दूं कि उनके घर ना दीपक बुझने पाए और उन बच्चों को ना समय से पहले अनाथ होना पड़े और ऐसी छवि ही ना बने जहां समाज चाहे कि दूसरे को बर्बाद करना, या सोचे तक ना खुद चाहे कि अपने बेटे को मैं पढ़ा के आगे बढ़ाऊंगा।
हम्म।
और यह इंस्पिरेशन है, यह सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी हमें निरंतर जगाती रही कि तुमको कुछ बनना है नहीं, तुम हर लोग यही सोचेंगे कि अपने बच्चों को कहाँ बनाएं। अच्छा मैं आया हूँ पढ़ने में नहीं हो पाता तो लोग सोचते थे वो भी पढ़ते पढ़ते कहाँ कहाँ पहुँचे, कुछ नहीं हो पाए, कहाँ पढ़ाएं। तो उस पिछड़े समाज में सबसे बड़ी लोक जवाबदेही यही होती है कि वह तभी भेजेगा जब उसके सामने कोई मेंटर रहेगा, कोई इंस्पिरेशन रहेगा। अंबेडकर साहब बहुत कष्ट झेले, बाहर रहे, उनके 4 बेटे मर गए, लेकिन क्यों वो नहीं वापस आए? इसलिए नहीं आए कि उनको सामाजिक न्याय के लिए लड़ना था, उनको सामाजिक न्याय का पुरोधा बनना था, क्योंकि उनके ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी थी। तो ऐसे उस पिछड़े गरीब वंचित क्षेत्र समाज के बच्चों के जो कोई बच्चा पढ़ रहा है उसकी एक बड़ी जिम्मेदारी बनती है कि वो कितना भी संघर्ष पाए लेकिन बढ़ना है। तभी हमारे क्षेत्र के कितने लोग कहते हैं कि असंभव चीज़ बेटा संभव की हो। अब हर बच्चे सोच पा रहे हैं, कितना फ़ोन आता है, कितना परिवार कहते हैं कि मेरा भी बेटा कह रहा आगे बढ़ने को। इतनी बड़ी उनके लिए भी बहुत बड़ी सर्विस लगती है IAS IPS। मैं किसी ज़िले का कप्तान बनूंगा, उनको लगता है कि कितना बड़ा ये बने, कितने लोगों की भलाई कर सकता है। शायद मैं उस प्रशासन तंत्र का अंग बन करके लोगों तक पहुंच सकूं, एक तुच्छ योगदान भी करूंगा तो बहुत बेहतर रहेगा।